हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब भी दोस्तों आप लोग अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम में कोई स्टोरी यहां पे पोस्ट करते हैं और वो जो पोस्ट होता है वो आपके फेसबुक में भी चला जाता है, तो यहाँ पे आप लोग इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों इसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आप लोग अपने फ़ोन पर इंस्टाग्राम को ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको अपने प्रोफाइल वाले आइकॉन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से थ्री लाइन पे ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है ऊपर की ओर। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आता है सेटिंग का, तो आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करना है। सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अकाउंट का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाता है। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आएगा शेयरिंग टू अदर एप्लीकेशन का, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाई देगा। तो फिर यहाँ पे आपको अपने नेम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है फर्स्ट में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने इस तरीके से दिखाता है। तो दोस्तों आपके फ़ोन पर ये जो है इस तरीके से इनेबल रहेगा, दोनों जो है इस तरीके से इनेबल रहता है। तो आप लोग उसको इस तरीके से क्लिक करके इसको जो है दोनों को डिसेबल कर दीजिए। दोनों को डिसेबल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अकाउंट सेंटर का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको शेयरिंग अक्रॉस प्रोफाइल का ऑप्शन आता है, यहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको अपना फेसबुक वाला अकाउंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये जो दोनों ऑप्शन रहेंगे वो आपके फ़ोन पर ऑन रहेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आप लोगों को इसको भी बंद कर देना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे दोनों ऑप्शन को यहाँ पे बंद करेंगे तो उसके बाद दोस्तों जब भी आप लोग यहाँ पे अपने इंस्टाग्राम एप्लीकेशन पर कोई भी स्टोरी यहाँ पे पोस्ट करेंगे तो वो जो स्टोरी रहेगा वो आपके फेसबुक यहाँ फेसबुक में जो है यहाँ पे पोस्ट नहीं होगा। ओके, और अगर आप लोग यहाँ पे फेसबुक में भी पोस्ट करना चाहते हैं तो आपको इसको जो है अपने फ़ोन पर ऑन करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप लोग जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।